तो किसानों के मुद्दे पर चर्चा के बाद हम अपने अगले सत्र की ओर आगे बढ़ेंगे। हमारे इस सत्र में मेहमान जो रहने वाले हैं वो हमारे बीच पहुंच चुके हैं, राव इंद्रजीत सिंह जी। देखिए, अहिरवाल पर हम चर्चा करेंगे, राजस्थान के सबसे करीब है और बहुत सारे मुद्दे हैं अहिरवाल के। चाहे मध्य हरियाणा जो है वो तो रेत के टिब्बों से जानता है अहिरवाल को, इसके अलावा नौकरियों का, अहीर रेजिमेंट का, बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिन पर हम चर्चा करेंगे अपने इस सत्र में। मैं गुजारिश करूंगी, अ, हमारे इनपुट एडिटर राज वर्मा जी से, आप मंच पर आइए, इस सत्र का संचालन करेंगे राज, और साथ ही हमारे मेहमान रहेंगे कैबिनेट मंत्री राव इंद्रजीत जी। जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए राव इंद्रजीत सिंह का। अहिरवाल की राजनीति पर हम चर्चा करेंगे अपने इस सत्र में कि कितना बदला है अहिरवाल बेल्ट, कौन से मुद्दे हैं और अब अहिरवाल की राजनीति किस दिशा में जा रही है। इन तमाम पहलुओं को लेकर, अ, राज चर्चा करेंगे राव इंद्रजीत सिंह जी, जी से, और हम अपने सत्र की शुरुआत करते हैं। ओवर टू you राज।
बहुत बहुत शुक्रिया सोनल। स्वागत है सर आपका हमारे gurugram Manch पर। देश और प्रदेश दोनों ही 2024 में चुनाव की तरफ आगे बढ़ रहा है, तो ऐसे में इन 9 साल में केंद्र सरकार ने क्या कुछ खास किया, किस तरह से देखते हैं, क्योंकि केंद्र में आप मंत्री भी हैं, एक बड़ा अनुभव आपको राजनीति का भी रहा है, तो इन 9 साल की बात करें खास तौर से केंद्र सरकार के, किस तरह से देखते हैं इन्हें सर?
देखिए, ने-, केंद्र सरकार की अगर बात करें तो सबसे पहले जिस पे हमारा ध्यान आकर्षित होना चाहिए वो हमारी इंटरनेशनल इमेज, जो पहले की निस्बत कितनी ज़्यादा बेहतरीन हुए है और ख़ास तौर पे पिछले चार पाँच साल के अंदर। लेकिन कुल मिलाकर के अगर देखें, जो कोविड आया था उससे पहले देश की क्या साख थी और कोविड आने के उपरांत हमारी क्या साख बनी है, इसके ऊपर अगर ध्यान देंगे तो आपको महसूस होगा कि जो मुल्क हिंदुस्तान एक ज़माने के अंदर यूँ उसके विषय के अंदर सोचा जाता था कि इसको हम कुछ ना कुछ प्रदान करेंगे, इनसे लेने की किसी की सोच नहीं थी, इनको देने की और कितना देना है उसकी सोच आमतौर पे ये जो समर्थ मुल्क थे उनकी इस तरह की सोच हुआ करती थी। लेकिन जैसे कोविड का प्रकोप विश्व के अंदर छाया, जगह जगह के ऊपर लोगों ने तिराही तिराही मचाई, वैक्सीनेशन के लिए जो बड़ी-बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनीज थीं उन्होंने अपना पाउंड ऑफ फ्लैश लेने के लिए गरीब मुल्कों को, ख़ास तौर पे जो लैटिन अमेरिका के मुल्क हैं या अफ्रीका के, सब सहारन अफ्रीका के मुल्क हैं, उनके अंदर किस तरह से उनसे पैसे निचोड़ने की कोशिश करी। उस टाइम भारत उनके सहयोग के लिए, समर्थन के लिए और मदद के लिए पैदा हुआ। न केवल हमने वैक्सीन अपने खुद के लिए इस्तेमाल करी, बल्कि हमने उन मुल्कों को भी दी जहाँ पर वो लोग उनसे बहुत ज़्यादा भारी कीमत वसूल करने की सोच रहे थे। तो इंटरनेशनली अगर देखा जाए तो भारत की इमेज कोविड के उपरांत बहुत बेहतरीन हुई है और कोविड के उपरांत अगर फाइनेंशियल तौर पे भी अगर गिना जाए, जो मुल्क हमारे ऊपर शासन कर गए, यूनाइटेड किंगडम जैसे, आज उनकी सालाना दर, रेट ऑफ ग्रोथ जीडीपी की दो और तीन परसेंट के बीच में चल रही है। पिछले साल जो गया है, जो फाइनेंशियल ईयर पिछला वाला गया है, हमारी आर्थिक स्थिति डेवलपमेंट ऑफ the GDP was 7.2 percent as compare to 2.5 percent. European Union, America, इनकी तो वो दो और तीन के बीच में ही मंडला रही है। तो इस तरह से हमारी फाइनेंशियल स्टेटस और मुल्कों की बनिस्बत बेहतरीन हुई है पिछले आठ नौ सालों के अंदर। और जो लोग यूँ सोचा करते थे कि भाई हिंदुस्तान के लिए हम कुछ ना कुछ देंगे, आज के दिन वो यूँ सोचते कि हिंदुस्तान से शायद आने वाले समय के अंदर आर्थिक तौर पे हमारे को कुछ मदद मिल जाएगी।
कुछ कुछ मिलेगा यहाँ से जी। लेकिन सर, विपक्ष लगातार बहुत सारे मुद्दों पर घेरता भी रहा है और लगातार घेर भी रहा है। फिर चाहे जैसे कोविड की बात करें तो लाशों को लेकर भी राजनीति हुई, बेरोजगारी को लेकर भी सवाल उठते रहते हैं और भी कई महंगाई की बात करें, ये तमाम मुद्दे भी है जिसको लेकर विपक्ष सरकार पर निशाना साधता रहा है।
देखिए, विपक्ष का काम तो है आ, कोई ना कुछ निशाना बना करके सरकार को परेशान करने का और अपने आप को बेहतरीन लाइट के अंदर दिखाने का। लेकिन अंग्रेजी में कहते हैं ना, the proof of the pudding is in the eating. आज आप इतिहास देखो हिंदुस्तान के राजनीतिक तौर के ऊपर, जब से हमारी प्रजातंत्र प्रणाली स्थापित हुई है सन सैंतालीस के बाद या सन बावन के बाद, अनेक बार सरकारें चुनी गई हैं। कई बार सरकारें एक बार चुनने के बाद दूसरी बार भी उसी पार्टी की सरकार चुनी गई है। लेकिन पिछले पिचहत्तर साल के इतिहास के अंदर मुझे तो कहीं ऐसा नज़र नहीं आता कि किसी एक पार्टी को एक बार चुनाव जीतने के बाद दूसरी बार जब वो चुनाव के अंदर उतरती है तो पहले की बनिस्बत उसकी परफॉर्मेंस बेहतरीन होती है। तो कहाँ पहले पाँच वर्ष की जो योजना थी हमारी चौदह से लेकर के उन्नीस तक, उस टाइम के ऊपर लोगों ने हमारे को, हमारी पार्टी को, नरेंद्र भाई मोदी को दो सौ तिहत्तर वोट दिए, एम पीज़ दिए थे। और जब ये उन्नीस के अंदर चुनाव हुआ, हालांकि कह रहे थे अपोजिशन वाले एंटी इनकम्बेंसी वगैरह वगैरह, तो हमारे को दो सौ तिहत्तर से बढ़कर के तीन सौ तीस सीट हासिल करी। तो मैं तो यूँ कहूँगा कि प्रजातंत्र के अंदर अपोजिशन तो अपनी बात करेगी और सरकार अपनी बात करेगी, और फैसला करना किसने है? जनता ने।
जाहिर सी बात है, फैसला जनता ने करना है। तो 2024 में एक बड़ी हैट्रिक की उम्मीद लगा रही है bjp.
देखो, उम्मीद तो दुनिया उम्मीद पे जिंदा है। कोई तो यूँ, कोई भी पार्टी यूँ नहीं कहती कि भी हम हारेंगे। और जो अपोजिशन वाले हैं वो भी अपोजिशन इसीलिए कहते हैं कि शायद हम आने वाले समय के अंदर सत्तासीन हो जाएं। लेकिन जिस तरह से हमारे देश का उद्धार पिछले नौ सालों के अंदर हुआ है, जिस तरह से साख हमारे प्रधानमंत्री की नेशनली और इंटरनेशनली के तौर के ऊपर बंधी है, तो मैं समझता हूं कि bjp को ये अपने आप को पीठ थपथपाने के लिए आ, अच्छा वक्त है कि शायद चौबीस के अंदर भी हम उसी तौर के ऊपर दोबारा से सत्तासीन या तीसरी बार सत्तासीन हो जाएं।
अहीरवाल की बात करें सर, देश की तो हमने बात की कि नौ साल में क्या कुछ खास देश ने हासिल किया bjp सरकार के शासन में। अहीरवाल की बात करें तो क्या कुछ उपलब्धियां देखते हैं इन नौ साल में, और कहां तक पहुंचता और बढ़ता महसूस किया है इस अहीरवाल को आपने इस नौ साल के टेन्योर में?
देखो, अहीरवाल टर्म एक बड़ा सीमित सा टर्म हो जाता है। इससे बेहतर तो मैं यूँ कहूँगा कि आप इसको रेफ़र करें दक्षिणी हरियाणा के तौर के ऊपर।
बिल्कुल।
और दक्षिणी हरियाणा के अंदर हमारा जो फरीदाबाद, पलवल, मेवात, गुड़गांव और रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, झज्जर, दादरी, ये जो ज़िले बन गए हैं बाद में, ये सारा दक्षिणी हरियाणा कहलाया जाता है। तो इनके अंदर सबसे भारी जो दिक्कत थी पानी की थी। दिल्ली से पार होकर के पानी गंदा जाया करता था, पीने के लिए पर्याप्त पानी की मात्रा मिलती नहीं थी, इधर तो पहुंचता ही नहीं था। जो नारनौल जैसे या नांगल चौथी जैसे क्षेत्र हैं, वहाँ पर पंद्रह सौ फुट तक खोद करके आप पानी निकालने की कोशिश करें तो आपको पानी नहीं मिलता था, सूखी खाक मिलती थी। तो सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि जो पानी की व्यवस्था हमारी सरकार ने करी है, पानी की संख्या जो बढ़ाई है, यहाँ पर नहर नालों के मार्फत उसकी मरम्मत करके पानी को पहुँचाया, ये सबसे भारी उपलब्धि हमारी है। दूसरा, जब पानी होता है इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत दूसरी होती है। इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर मैं समझता हूँ कि जितना काम इंफ्रास्ट्रक्चर के तौर के ऊपर हमारे यहाँ पे हुआ है, शायद जब से हरियाणा बनाए सन छियासठ से इतना ज़्यादा काम इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर दक्षिणी हरियाणा के अंदर आज तक नहीं हुआ। और मैं अगर आपको सूची बताऊं, फर्जन जैसे एम्स हेल्थ की अगर बात करें तो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे दे, हमारे देश के अंदर तकरीबन तकरीबन देहात के क्षेत्रों के अंदर बहुत कम था, डॉक्टर भी नहीं जाना चाहते थे। लेकिन हरियाणा और दक्षिणी हरियाणा एक ऐसा स्थान है जहां पर भारत सरकार की तरफ से दूसरा एम हमारे प्रदेश को मिला है। दूसरा इसलिए कह रहा हूं कि एक बादशाह के अंदर भी एम्स था जो कि All India Institute of Medical Sciences Delhi की शाखा है, लेकिन उसको छोड़ते हुए एक नया एम्स मनेठी माजरा के अंदर स्थापित करना मैं समझता हूं हमारी सरकार की एक बड़ी भारी उपलब्धि है। और दिक्कत ये हुई कि हमने जहाँ पहले इसको सुनिश्चित किया था, जो गांव था मनेठी, उसने अपनी ज़मीन 200 एकड़ देना मंजूर कर दिया था, लेकिन दुर्भाग्य से जो ज़मीन वो उन्होंने दी उसके ऊपर नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की और फॉरेस्ट वालों की आपत्ति होगी, क्योंकि अरावली का फॉरेस्ट एरिया डीम्ड फॉरेस्ट के तौर के ऊपर गिना जाता था। तो उन्होंने कहा ये डीम्ड फॉरेस्ट के अंदर हम नहीं बना सकते। उनके बगल वाला गांव है माजरा, तो उन लोगों ने फिर वो बेड़ा उठाया और उन्होंने कहा कि हम 200 एकड़ ज़मीन दे देंगे आपको। तो आज के दिन 200 एकड़ ज़मीन दे दी है और वहाँ पर बोर्ड लग गया है, उसके लिए आ, कुछ पैसा बाउंड्री वॉल बनाने के लिए तजवीज़ हो गया है और हम उम्मीद करते हैं कि जल्दी प्रधानमंत्री उसका शिलान्यास रखेंगे। तो ये तो हो गया, आपने पूछा तो बड़ी लंबी सूची है तो बताओ।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल बताइए सर। <laughs> तमाम लोग जानना भी चाहते हैं कि जो विकास है वो सूचीबद्ध।
हाँ, तो ये तो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हुई।
जी जी
दूसरा जहाँ बात रहती है रोड्स की, कोई भी मुल्क समर्थ नहीं बन सकता जब तक कि उसके यहाँ पर रोड्स का इंफ्रास्ट्रक्चर ना हो, रेलवेज़ का इंफ्रास्ट्रक्चर ना हो। तो हमारे यहाँ अगर दो चार ही गिनाता हूँ मैं आपको, तो हमारे यहाँ एक लाख करोड़ का दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे बन रहा है, जो देश का सबसे बेहतरीन एक्सप्रेसवे बनेगा, एक लाख करोड़ का। तीन ज़िले दक्षिणी हरियाणा के, मतलब गुड़गांव और मेवात और कुछ हिस्सा हमारा इसका फरीदाबाद का, ये सारा का सारा हमारा हमारा इसके अंदर शामिल होता है। एक लाख करोड़। गुड़गांव एक्सप्रेसवे छोटा सा है, 28 किलोमीटर, पर यहाँ पर ज़मीन की कीमत इतनी, देखो आप, 28 किलोमीटर के अंदर हमने गुड़गांव या द्वारका एक्सप्रेसवे बनवाया है, 8000 करोड़ रुपया लगा है।
गुड़गांवा के अंदर ज़मीन इसलिए हो गई क्योंकि यहाँ डेवलपमेंट सबसे ज़्यादा हुई है, और उसकी जगह अगर उसकी तुलना करी जाए तो ट्रांस हरियाणा एक्सप्रेसवे बनवाया है, उसकी, उसका फा-, फासला शायद, अ, 200 किलोमीटर तक का होगा, तो उसके अंदर भी 8000 करोड़ रुपए लगे हैं।
जाहिर सी बात है जी।
जो नांगल चौधरी से लेकर के कोई चंडीगढ़ जाना चाहता है तो उसको गुड़गांव दिल्ली आने की आवश्यकता नहीं, हरियाणा के बीचों बीच कटता हुआ और वो सीधा आपको अम्बाला पहुंचा देता है। तो हमने एक रोड्स का इंफ्रास्ट्रक्चर ले डाउन किया है, हमने हेल्थ का इंफ्रास्ट्रक्चर ले डाउन किया है, और हमने इलेक्ट्रिफिकेशन और जो, अ, रे-, रेल यातायात है उसका इंफ्रास्ट्रक्चर ले डाउन किया है। इलेक्ट्रिफिकेशन जयपुर से लेकर के रेवाड़ी तक की, ये सबसे पहले हमारे दक्षिणी हरियाणा के अंदर शुरू हुई है। गुड़गांव के अंदर मेट्रो का जिक्र करें, मेट्रो हमारे यहाँ पहले 14 से पहले आ गई थी। उस टाइम भी सौभाग्य से मैं, अ, यहाँ का लोकसभा का सदस्य था। तो जो हुडा सिटी सेंटर तक दिल्ली से मेट्रो आई थी वो तो हमारे, अ, पहले वाले कार्यक्रम के दौरान हो चुकी थी, 9 साल का तो जिक्र मैं उसमें नहीं करता। लेकिन जब मैं सन 14 के बाद, अ, मंत्री बना भारत सरकार के अंदर, नरेंद्र भाई मोदी की सरकार के अंदर, तो मेरा एक ये सपना था कि किसी तरह से गुड़गांवा का जो पुराना हिस्सा है जो इतना राजस्व नहीं देता, नया वाला गुड़गांवा है, चाहे IT हो या कुछ इंडस्ट्री हो, वो सारा बहुत पैसा पैंसठ सा सत्तर फीसदी तक हरियाणा को राजस्व देता है। केंद्र के अंदर भी आज भी मैं सुन रहा था कि कुल 46, अ, लाख, अ, करोड़ का उत्पाद, 46 लाख का करोड़ का उत-, का राजस्व, अ, हरियाणा से मिलता है। उसमें से 36 यानी कि ओनली 10% लेस वो हरि सिर्फ गुड़गांव से जाता है। तो जो ये जो ओल्ड गुड़गांवा है उसके यहाँ से लोगों को यातायात में परेशानी होती थी क्योंकि उनके पास खुद का साधन नहीं था। तो ये सपना मेरा 14 के अंदर हुआ था। तो जो उस टाइम जब मैं म-, मंत्री बना मोदी सरकार के अंदर, तो मैंने नि-, निवेदन किया, पीएम से भी किया, सी, सीएम से भी किया कि जी हमारे गुड़गांव को भी पुराने वाले को जोड़ दो। फिर सौभाग्य से मेरे को अर्बन डेवलपमेंट का मंत्रालय संभलवा दिया गया। तो उस टाइम मैंने निर्देश दिए थे कि भाई इसका तुम प्लान बनाओ और इसको तुम ओल्ड गुड़गांव को भी करो, क्योंकि यही लोग ऐसे हैं जो हमारे को सत्तासीन करते हैं।
एक लंबे समय से इंतजार भी था कि मेट्रो कब मिलेगी पुराने gurugram को।
हाँ, तो वो अभी हाल ही के अंदर, अ, केंद्रीय कैबिनेट की तरफ से 5,500 करोड़ करीब इसकी लागत के ऊपर मंजूर हो गया है। तो मेट्रो भी हमने दी है। तो मेट्रो की जिक्र मैंने कर दिया, हेल्थ का मैंने जिक्र कर दिया, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर आपके पुल, ब्रिजेस, हाईवेज का मैंने जिक्र कर दिया। तो ये हमको मिली है।
जी, ये दोनों तीनों जो चीज़ें हैं, पानी की का जिक्र जो आपने किया, अभी भी जो एस वाई एल का पेज फंसा हुआ है,
देखिए, इसके अंदर अकेला हरियाणा कुछ कर पाए ये संभव नहीं है। हरियाणा के विषय का ये मसला पिछले कई सालों से लग रहा है। मेरे बाबूजी राव बीरेंद्र सिंह एक ज़माने के अंदर सिंचाई विभाग के भी केंद्र के अंदर मंत्री हुआ करते थे और उस टाइम के ऊपर उन्होंने फैसला करवाया था। तीन चीफ मिनिस्टरों का उसके ऊपर हस्ताक्षर हुआ था। शिवचरण माथुर राजस्थान के हुआ करते थे, दरबारा सिंह हुआ करते थे पंजाब के चीफ मिनिस्टर, और हमारे यहाँ के चौधरी भजन लाल जी हुआ करते थे। इंदिरा गांधी उस टाइम के ऊपर हमारी प्रधानमंत्री हुआ करती थी। तो इन तीनों के मार्फत एक फैसला किया गया था कि इतना पार्टी राजस्थान का, इतना हरियाणा का, इतना दिल्ली का, वगैरह वगैरह। ये फैसला 2006 के अंदर अमरिंदर सिंह की सरकार हुआ करती थी कांग्रेस की पंजाब के अंदर, यूनिलैटरली तीन मुख्यमंत्री के और प्रधानमंत्री के हस्ताक्षर वाला फैसला एक तरफाई तौर के ऊपर उन्होंने रद्द कर दिया। अब क्या होता है कि जो रद्द होता है तो किस गुहार कहाँ लगाएं, या तो प्राइम मिनिस्टर पर लगाएं या राष्ट्रपति पर लगाएं। तो हमारे हरियाणा की तरफ से हमारी गुहार लगी थी राष्ट्रपति को। और अगर आप प्रेसिडेंशियल रेफरेंस देखें, जब से हिंदुस्तान आज़ाद हुआ है, हमारे प्रेसिडेंशियल रेफरेंस एक साल छः महीने, ज़्यादा से ज़्यादा दो साल के अंदर उसका ऊपर फैसला आ जाता है। तो हमने जब गुहार लगाई प्रेसिडेंट को, तो प्रेसिडेंट ने प्रेसिडेंशियल रेफरेंस के तौर पे वो सुप्रीम कोर्ट को भेज दिया और सुप्रीम कोर्ट के अंदर आठ आठ दस साल लटकता रहा। सुप्रीम कोर्ट में फैसला नहीं दिया। तो ये दुर्भाग्य है, इसके बारे में ना मैं कुछ कर सकता, ना पंजाब कुछ कर सकता, ना हरियाणा कुछ कर सकता, ना भारत सरकार कुछ कर सकती। ये तो सुप्रीम कोर्ट इंडिपेंडेंट बॉडी है। तो वो मसला वहाँ फंस गया दस साल के लिए। जैसे ही हमारी सरकार आई, मोदी सरकार, जैसे ही हरियाणा के अंदर bjp की सरकार आई, हमने उसको पुश किया सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि फैसला दो, इतने दिन तो नहीं लगते ना किसी प्रेसिडेंट रेफरेंस के ऊपर निर्णय लेना। एक किसी तहसील वाले वकील से भी कोई पूछेगा कि भाई तीन आदमियों का फैसला अगर होता है तो क्या एक अकेला आदमी उसको रद्द कर सकता है, तो वो भी बता देगा कि एक आदमी या एक प्रांत रद्द नहीं कर सकता। लेकिन हमारे लिए कर दिया गया अमरिंदर सिंह ने। तो हमने जब गुहार लगाई सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि सुनवाई करी जाए और इसके ऊपर फैसला किया जाए, तो हरियाणा के पक्ष में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया। अभी तक जितने भी फैसले हुए हैं रावी ब्यास के, वो हरियाणा के पक्ष के अंदर आए हैं। ये मैं आपको ऑन रिकॉर्ड कहने लग रहा हूँ।
जी।
लेकिन लेकिन कहाँ फिर फंस गया मामला कि हर एक चीज़ को करने के बाद एक एग्जीक्यूशन नाम की चीज़ है, जो वकील लोग होते हैं या बैठे होंगे, वो एग्जीक्यूशन होती है। एग्जीक्यूशन के लिए अगर कोई फिर उसके ऊपर अमल नहीं करता या पंजाब सरकार उसके ऊपर अमल नहीं करती, उस फैसले को लागू नहीं करती, तो एग्जीक्यूशन के लिए सुप्रीम कोर्ट को दोबारा दरवाजे खटखटाने पड़ते हैं। अब वो एग्जीक्यूशन के दरवाजे हरियाणा सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के खटकाए हैं, लेकिन अभी तक फिर से वो ठंडे बस्ते में पड़ा हुआ है। ये समस्या है।
चलिए सर, एक दो चीज़ें और थी। एम्स माजरा की बात की, मंजूरी मिल गई है और जल्द शिलान्यास की बात कर रहे हैं। इसके अलावा gurugram को एक लंबे समय से इंतज़ार है कि एक छोटे से हिस्से तक ही gurugram को मेट्रो मिली थी और आपने दोनों के लिए प्रयास किया और अब gurugram के अंदरूनी हिस्सों में भी मेट्रो जल्द दौड़ती दिखेगी। तो ये जो जल्द का जो इंतज़ार है वो कब तक का रहेगा?
मोटा काम तो हो गया है। 200 एकड़ लोगों ने सुनिश्चित करके सरकार को बेच दी है। सरकार के हवाले हरियाणा सरकार के आई और हरियाणा सरकार ने आज के दिन 200 एकड़ भारत सरकार को हेल्थ विभाग को दे दी है कि ये आपने 200 एकड़ मांगी थी, आपके लिए ये हम तजवीज़ कर रहे हैं, आप इसको लो और इसके लिए आप जल्दी से जल्दी एम्स बनवाएं। कई मशक्क़त के बाद ये फैसला सिरे चढ़ा है। तो मैं समझता हूँ कि अब जब सब कुछ मामला हो गया तो सिर्फ हमारे को प्रधानमंत्री कब इसका शिलान्यास करेंगे, ये हम उम्मीद करते हैं कि प्रधानमंत्री ने कुरुक्षेत्र में अनाउंस किया था कि भाई हम हरियाणा को दूसरा एम्स देंगे, तो वो प्रधानमंत्री से ही हम उम्मीद करते हैं कि वो इसका शिलान्यास भी रखें। और सौभाग्य से हरियाणा एक ऐसा प्रांत है जिसके अंदर दो दो एम्स होगी, मैंने पहले इसका जिक्र किया था।
बिल्कुल,
एक आंध्र प्रदेश का जिक्र है क्योंकि आंध्र प्रदेश की हिस्सेदारी हो गई, एक तेलंगाना बन गया, एक आंध्र प्रदेश बन गया, तो दोनों को एक एक एम्स देना पड़ गया। एक जम्मू और कश्मीर की स्थिति आप परिस्थिति जानते हैं, तो जम्मू और को भी देना पड़ेगा और श्रीनगर और वैली को भी देना पड़ेगा। तो दो दो एम्स उन प्रांतों के अंदर तो स्वाभाविक थे, लेकिन हरियाणा छोटे से प्रांत के अंदर दो मिल जाएं, ये कोई इस चीज़ के बारे में सोच भी नहीं सकता था।
हरियाणा एक
तो ये हमारी सरकार का एक ये ऐसा काम है जो मैं समझता हूँ हरियाणा वाले याद रखेंगे जब चुनाव आएगा।
हाल ही में पटौदी में एक रैली हुई थी, उस दौरान आपने जो प्रभारी है उनको अवगत कराया था फैमिली आईडी और जो प्रॉपर्टी आईडी को लेकर जो एक परेशानी चल रही थी, आम लोगों को काफ़ी दिक्कतें हो रही थी, तो मंच से ही आपने उनके सामने ये बात भी रखी थी और अब जिला स्तर पर कुछ कैंप वैम्प कैंप भी लगाए जा रहे हैं इस समस्या का समाधान करने के लिए।
देखिए, मेरे को लोगों का सहयोग मिला है। आ, चार बार मैं एमएलए बन चुका हूँ, पांच बार मैं लोकसभा का सदस्य बन चुका हूँ। शायद हरियाणा में इतनी बार लोकसभा का सदस्य कोई भी और ना बना हो अब तक। तो लोग मेरे पास आकर के अपनी समस्या बताएंगे तो मेरा तो फ़र्ज़ बनता है ना कि वो मैं हमारी पार्टी के उच्च अधिकारियों को बताऊं। तो जो मेरे को प्रॉपर्टी आईडी के विषय के अंदर मेरे को लोगों ने कहा कि बड़ी दिक्कतें आ रही हैं, उसका हवाला मैंने रैली के अंदर हमारे जो प्रभारी हैं विप्लव देव जी, उनके सामने मैंने उसको पेश कर दिया। हमारी पार्टी के भी प्रधान बैठे हुए थे, उनके सामने भी मैंने इसको पेश कर दिया। और ये मेरे को खुशी है कि भाई उसके पेश होने के उपरांत या उससे पहले भी आज के दिन हरियाणा सरकार इसके अंदर जो खामियां थीं उसको दुरुस्त करने के लिए चौबीस घंटे अग्रसर है।
2024 के चुनाव का जिक्र कर रहे हैं और हरियाणा में अभी जिस तरह से देखा गया रैलियों का दौर भी शुरू हुआ, गृह मंत्री भी आए और तमाम जो बड़े जो नेता हैं उन्होंने भी रैलियां की और लगातार ये सिलसिला चल भी रहा है। तो तैयारियों के तौर पर किस तरह से देखते हैं, फिर चाहे लोकसभा की बात कर लें या विधानसभा की बात कर लें, क्योंकि आसपास ही 2024 में चुनाव होने हैं चार पाँच छः महीने के अंतराल में।
देखिए, चर्चाएं तो पब्लिक में ये भी रही कि लोकसभा के चुनाव के साथ साथ विधानसभा के चुनाव भी कर दिए जाएं।
जी हाँ, इस तरह का भी जिक्र लगातार हो।
हाँ, तो आप याद करो चौदह के अंदर पहले मोदी सरकार बनी थी और उसके बाद हरियाणा सरकार बनी थी। जिस हरियाणा के अंदर दो चार से एम फालतू bjp के एमएलए नहीं हुआ करते थे, all of a sudden Modi सरकार बनने के बाद हरियाणा के अंदर सैंतालीस एमएलए बन गए और हमारी की इंडिपेंडेंट सरकार बन गई, जो पहले किसी के कंधे के ऊपर चढ़ करके या बलबूते के ऊपर योगदान के साथ सरकार के अंदर शामिल हुआ करते थे। तो फैसला तो करना है पार्टी नेतृत्व ने, लेकिन हमने अपनी तरफ से और मैंने ख़ास तौर पे अपनी तरफ से ये सुझाव दिया है कि पहले लोकसभा जिस तरह से होता आया है और उसके बाद विधानसभा का चुनाव होना चाहिए, इसके अंदर सबको लाभ है। तो मोदी सरकार 24 के अंदर अप्रैल मई के अंदर इलेक्शन होगा, उसके बाद विधानसभा का इलेक्शन होगा। तो मैं समझता हूँ कि पहले मोदी सरकार को स्थापित करेगी हरियाणा की जनता और उसके बाद हरियाणा के अंदर भी उसका असर होते हुए हरियाणा के अंदर भी हमारे को ये उम्मीद है कि तीसरी बार विधानसभा के अंदर भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन जाएगी।
एनडीए के सामने अब इंडिया खड़ा हुआ है, किस तरह से देखते हैं? क्योंकि विपक्ष ने जो अपना संगठन बनाया है इंडिया आईएनडीआईए, तो एक चुनौती मानती है कहीं ना कहीं, अगर सभी एक साथ जुड़कर एनडीए के साथ खिलाफ लड़ेंगे तो मुश्किलें कहीं ना कहीं हो सकती है 2024 में।
देखो, ऑपोजिशन ने संगठित होकर के हमारे को चुनौती देने का जो ये प्रयास किया है, तो कुछ तो अगर ये कामयाब होता है तो कुछ तो वृद्धि उनकी वोटों के अंदर होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन पिछले चुनाव के दौरान 19 के अंदर हमारे को बावन परसेंट वोट मिली थी। अभी भी हम ये उम्मीद करते हैं कि हमारे को अच्छी खासी वोट मिलेगी। और आज एक स्टेज के ऊपर बैठ कर के हम यूँ कह दें कि हमारे को जितनी सारी पार्टियां संगठित हुई हैं इनकी सारी की वोट जुड़ करके हमारे को मिल जाएगी, ये संभव नहीं है। जब फील्ड के अंदर आप जाएंगे, नेता तो बेशक एक स्टेज के ऊपर बैठ गए, लेकिन जब फील्ड के अंदर जाएंगे, जिस कार्यकर्ता का एक दूसरे के साथ दुश्मनी का रिश्ता रहा है, अपने सहयोगी पार्टी जो आज के दिन इंडिया बोलते हैं, उसका सदस्य तो वो बन गए, लेकिन आपस के अंदर जो उनकी जो फ्रिक्शन बाजी है वो तो समाप्त नहीं हुई ना। तो इनकी जो कुल मिलाकर के वोट हैं वो उतनी ही वोट हमारे को विपक्षी तौर के ऊपर मिल जाएंगी, ये उनकी तरफ से जो उम्मीद करी जा रही है वो मैं समझता हूँ कि उचित नहीं है। उनकी वोट का परसेंटेज घटेगा, पहले की निस्बत से बढ़ेगा शायद, और फिर भी हमारे को एज रहेगी और हम तीसरी बार भारत के अंदर सरकार बनाएंगे।
हरियाणा को किस तरह से देखते हैं सर 2024 में, क्योंकि आम आदमी पार्टी भी बहुत ज़्यादा सक्रिय हरियाणा में हो रही है। दिल्ली जीते, पंजाब जीते और उसके अलावा बाकी प्रदेशों में भी जहां जहां चुनाव हुए कुछ ना कुछ बेहतर प्रदर्शन कर रही है आम आदमी पार्टी। तो एक चुनौती देख रहे हैं बाकी दलों के मुकाबले, क्योंकि कांग्रेस तो एक चुनौती है ही 2024 में bjp के लिए। आम आदमी पार्टी को कहाँ देखते हैं 2024 के लिहाज से?
देखिए, आम आदमी पार्टी वैक्यूम के अंदर अपना कद बढ़ा चुकी है। दिल्ली के अंदर निराश हो गए थे लोग, कांग्रेस की कई सालों से थी सरकार, तो दिल्ली के अंदर स्थापित हो गए। एंटी करप्शन का जो मामला था, दिल्ली से धरना वरना शुरू हुआ, वहाँ से उनको दिल्ली कुछ ऊर्जा मिली और वो दिल्ली में बन गए। पंजाब के अंदर भी कांग्रेस का तो बेड़ा गर्क हो ही गया था, तो पंजाब के अंदर वैक्यूम था और भारतीय जनता पार्टी का जो सहयोगी था अकाली दल, वो उस टाइम के ऊपर हमारे साथ नहीं रहा था, तो हरि पंजाब में भी वैक्यूम था, तो वहाँ भी स्थापित हो गए। हरियाणा के अंदर ऐसी कोई बात नहीं है। हरियाणा के अंदर आज के दिन कोई वैक्यूम नहीं है। हरियाणा के अंदर bjp के अनेक बड़े बड़े नेता बन गए हैं पिछले दिनों के अंदर, और मैं समझता हूं कि जो एक बार हरियाणा के अंदर आने का उन्होंने प्रयास किया था, शुरू के अंदर तो हो सकता है थोड़े बहुत लोगों ने उसके विचार के बारे में सोचा जाए, लेकिन हरियाणा एक बड़ा पॉलिटिकली अवेयर स्टेट है और उस तरह का जो हाल पंजाब के अंदर था वो हरियाणा के अंदर नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि हरियाणा के अंदर, शहर के अंदर हो सकता है कि थोड़ी बहुत वोट आम आदमी पार्टी को मिल जाए, लेकिन जो हमारा रूरल एरिया है उसके अंदर आम आदमी पार्टी की कोई वोट बैंक नहीं है।
एक आखिरी सवाल सर, आपके लोकसभा क्षेत्र में दो निगम चुनाव पेंडिंग है, मानेसर और gurugram. कब तक उम्मीद की जा सकती है, क्योंकि लगातार जो है एक कयास लगाए जाते रहते हैं कि अब होंगे अब होंगे, और किस तरह से इन चुनावों को भी देखते हैं दोनों, क्योंकि पहली बार मानेसर में चुनाव होने हैं और gurugram का भी अभी पेंडिंग है।
gurugram का भी पेंडिंग है, फरीदाबाद का भी पेंडिंग है। फरीदाबाद के पेंडेंसी गुड़गांव से ज़्यादा है कई दिनों से, तो ये हरियाणा सरकार देखती है मामले को।
जी।
डिलिमिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज, ये जो अपने म्यूनसिपल काउंसलर्स की होती हैं, वो डिलिमिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज चल रही है। थोड़े बहुत दिनों के अंदर कहते हैं कि ये हो जाएगा, और जैसे ही डिलिमिटेशन का कार्य ख़त्म होता है तो हरियाणा सरकार ने कह रखा है कि हम चुनाव करवा देंगे। तो मैं समझता हूँ कि जैसे लिमिटेशन के बाद हरियाणा सरकार ने निर्णय लेना है, डीलिमिटेशन के बाद जल्दी से ही निर्णय लेकर के इन तीनों चारों म्यूनसिपैलिटीज़ में और कॉरपोरेशन के अंदर चुनाव करवा देगी।
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे gurugram मंच में आने के लिए, तमाम सवालों के जवाब देने के लिए।
Thank you very much.
तो फिलहाल अब ब्रेक, ब्रेक के लिए रुकेंगे और उसके बाद gurugram मंच में इसी तरह से ये सिलसिला जारी रहेगा।